हेलो दोस्तों आयूश्ची के सक्ट चैनल पर आपका बहुत स्वागत है मैं आपका दोस्त डॉक्टर शहरियाद आज जो मैं टोपिक लेका हूं वो पुरानी से पुरानी जो खासी हो जाती है जिसके खासी ने जारी हो किसी भी दवाई से उसके लिए बहुत अच्छन उसका शेयर करें जिससे दूसरे लोगों तक इसका लाग हो सके दोस्तों चलते हैं सीदे सीदे हम दवाई जो मैडिसिन वो बनानी है किस तरह से बनानी है तो ठीक है चलते हैं और फिर बिलते हैं दोस्तों हमें लेना है गोला यह जिस सेनारियल भी बोलते हैं और यह गोले को जो है इसको कर लेना है और कद्दू कस जो है वो जादे मोटा भी ना हो जादे बारीक भी ना हो इस हिसाब से हमें कद्दू कस करना है तो दोस्तों यह जो आज हम दवाई बना रहे हैं यह बहुत ही बढ़िया दवाई है खासी के लिए और अब कोरोना की वह इसे बहुत से महेंगी नहीं है तो दोस्थों यह जो है हमने गोला कस लिया है कक्दू कस में और कुछ ओर कुछ इतनी बहुत जादे द्वाईों की ज़रूरत नहीं है यह घर पे जो है आसानी से मिलने वाली यह हमने ले लिया है दूद किसी भी उसका दूद ले लेना है आपको गायका भैसका और दूद को जो है गैस पर रखके इसमें दो चम्मच हमें गोले के यह डाल देना है और आप अपने हिसाब से बना सकते हो कम ज्यादा कितनी भी किसी भी हिसाब से बना सकते हो किसी को कम ख अबकने इसाल कि भंट हो है और सकते था इत्या में सर्मसाइब तो फिर वीडियो चूल में उनसे रिक्वेस्ट करता हूं हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और वीडियो को ज़्याद से ज़्याद से शेयर करें जिससे दूसरे लोगों तक इसका लाब पहुंच सके दोस्तों ये मुझे भी काफी खासी हो रही थी मैंने अपनी लिए बनाया था और मुझे जो है ये तीन से चार दिन की दवाई खाने से ही मेरी खासी बिल्कुल खतम होगी थी तो दोस्तों ये बहुत ही शानदार नुसकल मैं आपके लिए लेका आया हूँ और बहुत इजी है बस खाली दो चीज़ लेनी है आपको गोला लेना है नारिल बोलते हैं इसको और दूद लेना है और गोले को कद्दुकस करके जो मैं तरीका आप देख रहे हैं इसमें वीडियो में बिल्कुल सेम तरीके से आप इसको इसको इस्तमाल करेंगे तो इसका बहुत फादा रहेगा और सुभा इसको अगर ये करने के बाद में दवाई बनाने के बाद में सुबा भोके पेट लेंगे तो इसका ज़्यादा रहता है तो देखो इसको पगने दे जब खुब अच्छे से पग जाएगा ये अभी इसमें खत्वदी आ रही है और काफी गाड़ा हो गया है तो इसको पगाने के बाद में खाने का पूरा में तरीका आपको ये बताऊंगा ये काफी गाड़ा होता जा रहा है देखो ये बिलकुल जो है ना खोवे की तरह जैसे खोआ होता है उसी तरह से हो गया है और इसको करना भी इसी तरह से है तो इसको जो है हमने ये पूरत अच्छी तरह से पका लिया है इसी तरह से पकाना है थोड़ा हलका भी रख सकते हैं आप अपने हिसाब से और इसमें चीनी नहीं डालनी है चीनी गुण बगरा किसी भी चीज से मीठा नहीं करना है इसको यह ध्यान रखने वाली बात है आपक इसको हलका गरम गरम ही इस्तमाल करना है ठंडा करने के बाद में इसको इस्तमाल नहीं करना हलका निवाया निवाया इसको चबा चबा के और इसको खाना है पूरा तो दोस्तों अगर हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसको जादस जादस शेयर करें और चैनल को सब्सक्र